हेलो दोस्तों स्वागा थे आपका हमारे यट्यूब चनल पर तो इस वोड़ों में आपको अतने वाले हैं कि अगर हवाई मोगाल में मैप वर्क नहीं कर रहा है तो कैसे सही करें तो अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो उडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए तो सबसे पहले सेटिंग्स में जाना है सेटिंग्स में जाने के बाद आजाना है थोड़ा नीचे और यहाँ पर एक ओप्शन मिलेगा एप मनेजमेंट या एपस नाम का जहाँ पर सभी एप रहते हैं तो इस सेटिंग्स पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद उपर आप्शन मिलेगा एप मनेजमेंट या मैनेज एप का इस पर क्लिक करना है तो यहाँ पर सभी एप आजाएंगे अब आपको उपर सर्च बार में क्लिक करके लिखना है मैप, जैसे आप मैप लिखेंगे तो मैप आ जाएगा मैप पे क्लिक कर देना है, क्लिक करने के बाद सबसे पहले फोर्स इस्टोप का ओप्शन है, फोर्स इस्टोप पे क्लिक करके फोर्स इस्टोप कर देना है, फिर clear data और okay कर देना है फिर बैकाना है अब आपको पर्मीशन का एक option मिलेगा पर्मीशन पर क्लिक करना है और यहां से allow में जो है उसे रने देना है जो allow नहीं है डेनी है आपको उसे क्लिक करना है not allow में जो है और allow कर देना है इस तरीके से आपको सभी permission को allow कर देना है allow access to media only तो यहाँ पर सभी allow हो चुका है जो भी allow नहीं रहेगा उसे allow करने के बाद बैक आना है अब देखिए अगर आप search करना नहीं चाहते हैं तो सीधा M पर आएंगे नीचे तो यहाँ पर map मिल जाएगा यहाँ से भी आप कर सकते ह आना है अब अगर settings में जाने के बाद यहाँ पर apps या app management का option अगर नहीं मिलेगा तो फिर आप सबसे ऊपर search बार में क्लिक करके app लिखेंगे तो यहाँ पर उपर या फिर थोड़ा नीचे आपको app management या apps का option मिलेगा इस पर click करके आप app management या manage app पर click करके आप यहाँ से भी map app को clear data कर सकते हैं permission allow कर सकते हैं फिर गाइस mobile के home screen पर आना है अपने mobile को switch off करके switch on करना है या reboot या restart भी कर सकते हैं फिर आपका map 100% work करेगा इस तरीके से आप सही कर सकते हैं तो आज कि दूम बस इतना ही वीडियो को like और चैनल को subscribe कर लिजिए एक प्यारा सा comment भी कर दीजिए thank you